So hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, आप अगर सैमसंग के डिवाइस यूज़ करते हैं एंड यूट्यूब आपके सैमसंग के डिवाइस से डिलीट हो चुका है तो कैसे आप डिलीट यूट्यूब को वापस लाएंगे, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। ओके, सो जब आपको इस टाइप की प्रॉब्लम आती है तो सिंपल सा मेथड है, आपको अपने सैमसंग के डिवाइस में प्ले स्टोर पे जाना होगा, देन आपको यूट्यूब यहाँ पे सर्च कर लेना है। यूट्यूब आपको अनइंस्ट मतलब इंस्टॉल दिखाएगा यहाँ पे, ठीक है। जैसे कि अभी ऑलरेडी हमारे फ़ोन में इंस्टॉल है, डिलीट तो नहीं हुआ है, बट आपके फ़ोन में अगर डिलीट हो चुका होगा तो यहाँ पे आपको इंस्टॉल का ऑप्शन आएगा, ओपन की जगह में सिंपल आपको इसको इंस्टॉल करना है, ठीक है। जैसे हम कोई भी ऐप को इंस्टॉल करते सेम उसी प्रकार हमको यूट्यूब को भी इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद आपको यूट्यूब फिर से शो होना स्टार्ट हो जाएगा। तो इस प्रकार आप अपने सैमसंग के डिवाइस में डिलीट यूट्यूब को भी वापस ला सकते हैं। Okay, so topic is cover, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.